Hello guys, tarot with mother universe में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपने और को पॉजिटिव किए हुए होंगे। गाइस, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं उसका टॉपिक है चंद्र ग्रहण का आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा या चंद्र ग्रहण से आपके जीवन में क्या बदलाव आएंगे। ये एक general reading है गाइस, हो सकता है आपके साथ resonate करे ना करे, जो बात आपकी condition के अनुसार आपको resonate करती है उसे प्लीज़ रख लीजिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। तो देखते हैं चंद्र ग्रहण का आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या बदलाव आएंगे। Okay. Ten of Swords, Four of Swords, Seven of Wands, okay, Six of Pentacle. देखो गाइस, यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है, पहले ही मैं आपको बता दूं गाइस कि क्या होता है ना कि जैसे सूर्य ग्रहण अभी निकला है, उसके बाद में चंद्र ग्रहण का आना, तो कहीं ना कहीं क्या है ना कि पास पास ये ग्रहण जब होते हैं ना, एनर्जी का इफेक्ट सभी लोगों पर पड़ता है गाइस। थोड़ा नेगेटिव थिंक आना, नेगेटिव सोचना, ओवर थिंकिंग होना, पास्ट की चीज़ें याद आना या बेवजह की ऐसी बातें जिनका कहते हैं ना कि उस टाइम और सिचुएशन में कोई मतलब लेना देना नहीं होता है ना, लेकिन फिर भी नेगेटिविटी जो होती है या मन की बेचैनी जो होती है ना, वो थोड़ी रहती है गाइस, सबको रहती है, सबको रहती है, सब पर इफेक्ट पड़ता है ना। यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि हो सकता है कि चंद्र ग्रहण के आसपास आपको थोड़ा सा एक पोज वाली सिचुएशन लगेगा, इस कोई सिचुएशन में आपका मन अटका हुआ वैसा आपको फील होगा। और कहीं ना कहीं कहते हैं ना, एक द्वंद्व की स्थिति का उत्पन्न होना मन में कि अब मुझे क्या करना चाहिए। हो सकता है किसी इंसान को लेकर आप क्लियरिटी चाहते हो, कोई काम को लेकर आप क्लियरिटी चाहते हो, जहाँ पर कहता है ना कि परिस्थिति जो है ना वो यथावत बनी हुई है, जहाँ वो ना तो आगे बढ़ रही है ना पीछे जा रही है, वो आपको अटका रही है और आपके आ, काम को अटका रही है, चाहे कोई भी मसला हो आपकी लाइफ का, है ना, उसे हम एक काम का वर्ड जो है ना ये दे रहे हैं। तो आपकी ये जो सिचुएशन बनी हुई है ना, ये इफ़ेक्ट आपकी लाइफ के बहुत सारे मसलों पर डाल रही है। तो कहीं ना कहीं उस चीज़ का कहता ना कि द्वंद्व आपके दिमाग में चलेगा, अब मुझे करना क्या है, है ना। तो ये कह सकते हैं कि बेवजह की चिंताएं हो सकता है कि आपको इन दिनों में हो, है ना। हमें उससे थोड़ा सा अपने माइंड को थोड़ा डिस्ट्रैक्ट करना है उससे, है ना। मतलब समझने की कोशिश ये करो कि अगर बेवजह की चिंताएं मन में आने लगे, या हो सकता है कभी किसी ने आपसे झूठ बोला है या कोई भी चीज़ ऐसी जो आपका दिल दुखा गई ना, तो हो सकता है कि उनकी कही हुई बातें, उनके कहे हुए शब्द जो है वो हो सकता है आपको याद आए। पर यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि स्टक मत रहना उस सिचुएशन में, है ना, उससे बाहर आने की कोशिश करना। और एक चीज़ बहुत अच्छी आई है यहाँ पर कि अगर जैसे होता है ना कि आपकी लाइफ में अभी कुछ चीज़ें ऐसी चल रही है जिनसे आप अटके हुए हो, है ना। देखो यहाँ पर नेगेटिव बात के साथ एक बड़ी पॉजिटिव बात आई है। है क्या एक्चुअल में? यहाँ पर फोर की एनर्जी, यहाँ पर सिक्स की एनर्जी है, तो आपको हो सकता है मेरा नंबर फोर सिक्स सिक्स फोर ये नज़र आते होंगे, है ना। मतलब कहीं ना कहीं मतलब आप चीज़ों को, परिस्थितियों को अपने अनुसार आपके आ सकती है अगर आप कोशिश कर, करो तो, है ना। जहाँ पर आपके संघर्ष बहुत ज़्यादा बन रहे हैं या आपको चैलेंजेस का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ रहा है ना, वहाँ पर चीज़ें थोड़ी बेहतर में आ सकती है आपकी कोशिश करने पर। बेहतर में आ सकती है परिस्थितियाँ आपकी कोशिश करने पर। कैसे? चंद्र ग्रहण के बाद में हो सके जितनी आपकी श्रद्धा हो, है ना, कुछ ना कुछ करना गाइस, कुछ ना कुछ अच्छा काम करना, किसी को खाना खिला सकते हो, चाहे एक इंसान को ही सही, है ना, जितना अपना बन पड़े अपने दिल से, चाहे एक रोटी जितना ही सही, है ना, किसी के लिए कुछ करना। और सबसे अच्छी चीज़ मैं बताऊं आपको, अगर कुछ करना चाहते हो, मुरमुरे आते हैं, चावल पॉपअप किए हुए आते हैं ना मुरमुरे, वो चंद्र ग्रहण के दूसरे दिन, है ना, आप लोगों में बांटना, थोड़ा बहुत ही सही, है ना, ये बहुत काम करेगा गाइस। आपकी ये जो बेवजह की चिंताएं आपको दिमाग में रहती है ना, उससे आपको बाहर निकालेगा। और थोड़े से का आप जिस बात में अटके हुए हो या कोई परिस्थिति ने आपको जिस सिचुएशन में अटका रखा है, है ना, वहाँ पर बहुत फ़र्क पड़ेगा। इसके अलावा अगर आपकी हेल्थ को लेकर कोई मैटर चल रहा है, जहाँ पर आपकी सिचुएशन कुछ ऐसी है कि आपकी पीठ को लेकर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम झेलनी पड़ रही है, बैठा नहीं रह पाता आपसे, है ना, या काम नहीं कर पाते उतना जितना, अगर मान लो काम है भी आपके पास तो हेल्थ सपोर्ट नहीं करती, शरीर सपोर्ट नहीं करता, कोई काम करे तो करे कैसे, और लोगों को ये चीज़ें बहाने लगती है। हम नहीं समझा सकते लोगों को कि हमारी हेल्थ की सिचुएशन है क्या वहाँ पर, है ना। यहाँ पर क्या करना, हमें लोगों को कोई रेस्पॉन्स नहीं देना है इस बात पर, हमें अपने में सुधार करना है। जहाँ पता है गाइस, मुझे काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आती है कि कहीं गलती भी नहीं होती, लेकिन फिर भी सुनना पड़ता है, वहाँ पर हम रिप्लाई भी नहीं दे पाते। ऐसा ही है ना कुछ, ये करो कुछ, है ना, ये जो अभी उपाय बताना ये करके देखना, ये आपको फ़र्क दिलाएगा, है ना। तो एक बार ये करना, और ऐसा कोई भी मन में बेचैनी वाला भाव आता ना, उससे बाहर आ जाना। ये पास्ट की चीज़ें हैं, और एक बात जो अभी अगर आपको लगता है कि किस कोई काम आपका है, चाहे जॉब को लेकर आप परेशान हो, चाहे बिज़नेस को लेकर या कोई भी आप काम जो कर रहे हो उसमें लेकर आप परेशान होना, वहाँ पर यही कहा जा रहा है कि ये चंद्र ग्रहण जो है ना, ये आपको इस पोज वाली सिचुएशन से बाहर लेकर आ जाएगा। कैसे? कुछ जैसे मैंने कहा ना, अच्छा काम करो वो भी है, और साथ में मुझे ऐसा लगता है कि आप, आपका काम अच्छा चलेगा गाइस इस चंद्र ग्रहण के बाद में। डेफिनेटली डेफिनेटली है गाइस। यहाँ पर पहले ही आपका सॉल्यूशन आया है कि जिस सिचुएशन में अटके हुए हो ना, जिस परिस्थिति में अटके हुए हो, जहाँ पर आपको रास्ता नहीं दिख रहा था, आप गिव अप करने वाली बात पर आ गए थे ना, वहाँ पर आपको रास्ता भी मिलेगा और आपका वो काम भी बन जाएगा। इस चंद्र ग्रहण के बाद में देखना आपके फाइनेंशियल मैटर को लेकर ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। काफ़ी लंबा समय हुआ है गाइस जहाँ पर आपको पैसों की तंगी रही है या आपका काम चलते चलते कम चलना लगा है, मेहनत भी दे रहे हो लेकिन काम कम चल रहा है। ये सॉल्यूशन होगा आपके चंद्र ग्रहण के बाद में हो जाएगा, है ना। अब आपको मतलब ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा। एक्चुअली मैंने कहा ना, मिरर नंबर आपको नज़र आ रहे हैं फोर सिक्स सिक्स फोर, ये भी हो सकता है या कुछ और मिरर नंबर भी नज़र आ सकते हैं। इसका सेंस क्या है पता है कि जो चीज़ें आपको जिस तरीके की अभी नज़र आ रही है उसकी विपरीत वो हो जाएगी। तो ये चंद्र ग्रहण जो है ना, अभी की परिस्थिति जैसी आपकी बनी हुई है ना, बुरी वाली बात कह रही हूँ, है ना, कि वैसी बनी हुई है ना, उसका पलटवार करके आपको देगी, लेकिन एक ही बार में नहीं, धीरे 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 करके, है ना। तो इस वजह से कहा जा रहा है कि पास्ट की बातें अगर याद आती है तो थोड़ा सा इसको ये समझ लेना कि भाई दो ग्रहण साथ साथ में हुए हैं, आस पास में हुए हैं ना, तो थोड़ा उसका इफेक्ट है, है ना। परेशान मत होना, बस बेवजह की चिंताएं रहेगी ये, है ना, तो उसे हेल्थ खराब नहीं करनी है। देखो फिर से यहाँ पर द एम्परर का कार्ड आया, मीन्स फोर फोर की एनर्जी आई है कि लाइफ ने जितने संघर्ष दिए हैं ना, वो सब चीज़ें आपको याद आएगी गाइस। मतलब कहीं ना कहीं अच्छी बातें भी याद करोगे। मैं एक बात कहूँ, मुझे ऐसा लगता है कि चंद्र ग्रहण के आसपास जो है ना, मतलब आप थोड़ा काम कम करोगे। हो सकता है कि दो चार दिन की, हो सकता है कि आप रेस्ट लो, अपने शरीर को आराम देने की कोशिश करो, या फिर आपका काम ही कम रहे, दो चार दिन की बात रहेगी जहाँ आपको काम ही कम हो और कहीं ना कहीं कहते हैं ना कि रेस्ट करने का मौका आपको मिलेगा, है ना। वहाँ पर आपने अपनी लाइफ में क्या-क्या संघर्ष किए हैं, जैसे मैंने कहा ना, कुछ पुरानी बातें, जैसे पॉइंट टू पॉइंट कड़ी बाई कड़ी कुछ चीज़ें जुड़ रही है, समझना है इसको, मैं एकदम क्लियर समझाऊँ, मुझे समझ में आया। जैसे किसी ने आपको कुछ कहा, कुछ बुरा कहा, वो बातें आपको चुभी और उस उन बातों के चुभने के बाद में आपने अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ करने का ठाना, और हो सकता है कुछ करना स्टार्ट भी किया है, कुछ काम हो सकता है, है ना, जो आपने करना स्टार्ट भी किया है। तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं गाइस कि ये जो पोज वाली सिचुएशन आएगी ना आपके चंद्र ग्रहण के आसपास चार पाँच दिन, वहाँ पर आपने अपनी लाइफ में क्या-क्या संघर्ष किए हैं अभी स्पेशली इन दो सालों के भीतर, है ना, वो चीज़ें आपको याद आएगी। और कहीं ना कहीं आप अपना खुद का मूल्यांकन करोगे कि पहले दो ढाई साल पहले मैं कैसा था, कैसा, कैसी थी और आज मैं कैसा हूँ या कैसी हूँ, मतलब कहीं ना कहीं अपने बदलाव आप खुद नोटिस करोगे गाइस, और ये बहुत अच्छी बात है। ये चीज़ भले देखो पोज वाली सिचुएशन है, है ना, आपको अटका रखा है, लेकिन उस अटके हुए सिचुएशन में भी कहीं ना कहीं आपकी सोच जो है वो दो भागों में बटेगी। नेगेटिव भी सोचोगे आप, लेकिन कुछ चीज़ें आप सकारात्मक भी सोचोगे और वो चीज़ें आपको बूस्ट करने में मदद करेगी। जो आप रेस्ट करके फिर से उठोगे अपने, अपने काम करने के लिए या कुछ एक्शन लेने के लिए सोचोगे ना, वहाँ पर ये चीज़ें आपको बूस्ट करेगी, आपके लिए मदद का काम करेगी। बहुत गहरी सोच की कहता ना गाइस रीडिंग आई है। और मैंने कहा ना गाइस कि आपकी लाइफ में बदलाव बहुत होंगे और धीरे धीरे देखो बदलाव की तरफ ही आपकी लाइफ आगे बढ़ रही है। आपकी सोच में कितना बदलाव आया है, बहुत बदलाव है। खूब सोचोगे आप देखना और अच्छा भी सोचोगे, है ना। अब जब अच्छा सोच ही रहे हो तो नेगेटिव क्यों सोचना भाई। हम्म, एक्सपीरियंस जितने भी मिले हैं ना सब याद आएंगे एक एक करके। बट अच्छा भी है गाइस, अगर मैं तो एक बात कहूँ, अगर किसी की बातें भी याद आती है ना कि किसी ने क्या कुछ कहा था आपको या किस परिस्थिति में उन्होंने, उन्होंने कितना सपोर्ट आपको किया, जब आपकी लाइफ में ऐसी टावर जैसी सिचुएशन आई या कुछ मोमेंट अच्छे नहीं आए आपकी लाइफ के जहाँ पर आपको हेल्प की आवश्यकता थी, वहाँ पर अगर किसी ने आपकी हेल्प नहीं की है, अगर कुछ ऐसी चीज़ें याद आती है ना गाइस, मैं, मैं एक बात बताऊँ, इसका भी पॉजिटिव वे में आप इससे ही कुछ सबक उठा सकते हो। अब ये आपकी सोच पर डिपेंड करता है, आपके नज़रिए पर डिपेंड करता है कि आप उस सिचुएशन से आप आपने जो दुख भोगा वो चीज़ महसूस करोगे या वो सबक लोगे, या फिर ये कि उस सिचुएशन में किन लोगों ने आपकी हेल्प की, किन्होंने नहीं हेल्प की। ये जो चीज़ सोचोगे ना, ये आपके भविष्य में काम करेगी बस एक्शन लेने में। यहाँ पर एक्शन का कार्ड भी आया है। अब कितना क्लियर वे में समझाने की कोशिश हो रही है यहाँ पर। हम्म, देखो मैं एक बात बताऊं आपको, कभी भी आपके दिमाग में स्ट्रेस आता है ना, सुनना मेरी बात को, इसे समझना और इसको नोटिस करना, और नहीं किया है ना तो नोटिस करना, क्योंकि ये आपके साथ होता है। जब कभी भी आपके दिमाग में एक नेगेटिव थिंक आती है, हम्म, या फिर कोई काम आपका करना होता है और उसके बारे में एक डर आपके मन में आता है ना, तब आपको नंबर थ्री थ्री नज़र आते हैं या तीन के जोड़े में स्पेशली मैं कह दूँ, कोई बर्ड्स नज़र आती है, कोई फ्लावर्स नज़र आते हैं, कुछ भी, लेकिन तीन की संख्या आपको नज़र आती ही है। अब वो क्यों नज़र आती है पता है? वो उस टाइम आपको यही कहते हैं कि मालिक जो है ये आपकी लाइफ में एक्शन ले रहे हैं, उनका हस्तक्षेप आपकी लाइफ में चल रहा है। आप अपनी तरफ से स्ट्रेस मत लो, जिस जो भी राह पर चल रहे हो ना, वो राह, वो मार्ग, मार्ग जो है ना वो आपके लिए बहुत अच्छा है। मालिक ही आपका मार्गदर्शन कर रहे हैं। गो विद द फ्लो, है ना, बस फ्लो में चलो। आगे आपको क्या करना क्या ना करना है, समय दर समय जो कहते हैं ना, आपको गाइडेंस मिलती रहेगी।
मतलब यहाँ पर इनडायरेक्ट वे में एक बात कही जा रही है कि आप सही राह पर हो, है ना। जहाँ पर इंसानों को तक, इंसान को तकलीफ का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ता है ना, या अकेला अपने आप को पाता है ना, वो सही राह पर ही होता है गाइस, वो ध-, वो सत्य की राह पर ही होता है। हम्म, स्ट्रेस मत पालना गाइस, बस यहाँ पर मैं एक बात कहूँ आपको, क्योंकि आगे देखो नाइन ऑफ कप्स, मतलब इतने अगर कोई संघर्ष कर रहा है, इतने एग्ज़ाम अपने टेस्ट इतने दे रहे हैं, कुदरत उनकी इतनी परीक्षा ले रहे हैं, तो आगे क्या कुछ ना कुछ तो होगा, कुछ ना कुछ तो रिवॉर्ड होगा, है ना। अगर जैसे हीरो ने बहुत बेस्ट किरदार निभाया है तो रिवॉर्ड बनता है। इस चंद्र ग्रहण के बाद में कोई विश आपकी पूरी होने वाली है, और मुझे ऐसा लगता है गाइस कि जिस सिचुएशन में अभी अटके हुए हो ना, उस सिचुएशन से बाहर निकल जाओगे, क्योंकि ये दोनों कार्ड एक साथ आना, अभी तकलीफ में हो, एंडिंग वाला, अ, जो है ना मन में चल रहा है, कोई रिलेशनशिप को लेकर हो सकता है, कोई काम को लेकर हो सकता है, है ना, ये हेल्थ को लेकर भी बहुत ज़्यादा दुखी हो गाइस। सच कह रही हूँ गाइस, बिल्कुल परेशान मत हो। देखो मिरेकल कभी भी हो सकते हैं लाइफ में, मैं हमेशा यही कहती हूँ, है ना, हमेशा यही कहती हूँ। मैंने अभी क्या कहा, मिरर नंबर नज़र आने का सेंस क्या है, जो चीज़ें आपको जिस रूप में अभी दिख रही है बुरी वाली सिचुएशन, वो कब पलट कर आपकी इच्छा की पूर्ति कर जाए। यहाँ पर टेन ऑफ स्वॉर्ड्स का कार्ड आया, मतलब ये बड़ा कहते हैं ना कि बुरा सिचुएशन के बारे में बताता, और यहाँ पर नाइन ऑफ कप्स का कार्ड आया कि एक सिचुएशन में इतनी तकलीफ में थे ना, अब मालिक देखो आपके अच्छे कर्मों के रिवॉर्ड आपको देंगे, क्योंकि लाइफ ने जितने सबक दिए ना वो आपके दिमाग में, आपके मन में है, चाहे वो इंसानों को लेकर हो, किसी परिस्थितियों को लेकर हो कि किस परिस्थिति में हमें कैसा व्यवहार करना है, किस परिस्थिति से हमें कैसे निपटना, उससे बाहर कैसे आना है, उसके बारे में एक्शन क्या लेना है, ये चीज़ें समझ में आ गई। मीन्स क्या है कि खुला आसमान है और हमें उड़ना आ गया, ये सबसे अच्छी बात है। हम्म? और यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि चंद्र ग्रहण के बाद में कोई विश आपकी डेफिनेटली पूरी होगी, डेफिनेटली पूरी होगी। और मुझे ऐसा लगता है फोर फोर फोर, अब आपको नंबर जो है ना फोर फोर ही नहीं ट्रिपल फोर नज़र आ रहे हैं। और मैंने कई बार कहा है कि जब नंबर ट्रिपल फोर नज़र आ रहे हैं तो समझ लेना कि अब तकलीफ़ें आपकी कम हो रही है, अब रिवॉर्ड का समय जो है ना वो आपका स्टार्ट हो गया। बस नंबर फोर फोर नज़र आते हैं ना तब थोड़ा सा स्ट्रेस वाली बात होती है, मैं खुद कहती हूँ, है ना। लेकिन सच कहूँ ना कि अगर उस सिचुएशन का लाभ उठा लिया जाए या उस समय का सदुपयोग कर लिया जाए ना, तो ये नंबर फोर फोर जो है ना आपको कितनी बड़ी ऊंचाइयों पर ले जाता है, या आपकी कौन सी जीवन की सबसे कहते हैं ना दुखदायक जड़ जो है ना उसको बाहर निकाल कर फेंक देता है हमेशा हमेशा के लिए। बट यहाँ पर सच कहूँ गाइस कि जब नंबर फोर फोर नज़र आता है ना तो एक जिगरा रखना पड़ता है, एक कलेजा रखना पड़ता है, एक साहस रखना पड़ता है, बहुत स्ट्रॉन्ग वाला, बहुत स्ट्रॉन्ग वाला। क्योंकि अगर उस परिस्थिति में साहस रख लिए और बाद में कुछ महीनों बाद में स्पेशली मैं कहूँ कि आपको आठ दस महीने आपके निकलेंगे ऐसे जहाँ पर लगेगा परिस्थितियाँ कंट्रोल से बाहर है भैया, अब सहन नहीं हो रही। वाकई में ये चीज़ें होती है गाइस, लेकिन उस समय अगर हिम्मत रख लेते हैं और फिर भी लाइफ में आगे बढ़ते रहते हैं ना, जैसा मार्गदर्शन हमें, और मार्गदर्शन भी होता है, गाइडेंस भी मिलती है हमें, हमारी इंट्यूशन भी काम करती है, है ना। बस हमारे आसपास का वातावरण थोड़ा बुरा हो जाता है, उसको हैंडल करना थोड़ा मुश्किल होता है और उसी में बैलेंस लेकर आना ज़रूरी होता है उस टाइम। और नंबर फोर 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 ट्रिपल फोर नज़र आ जाए तो समझ लो गाइस कि अब परिस्थितियाँ ये वाली जो है ना, ये लाइफ से निकल गई है, अब कोई विश पूरा होने का समय है। हम्म? ये देखो, मुझे ऐसा लगता है कि आपको अब नंबर फोर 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 नज़र आ रहे हैं। अब फोर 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 नज़र आ रहे हैं मीन्स कोई विश का पूरा होना, अगर मैरिज को लेकर कोई दिक्कत चल रही है आपकी लाइफ में, रिलेशनशिप को लेकर कोई दिक्कत चल रही है, वो प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी, जस्टिस होगा यहाँ पर आपके मैरिज को लेकर। थर्ड पार्टी सिचुएशन है तो देखना है इस चंद्र ग्रहण के बाद में आपके साथ कितना बड़ा जस्टिस होता है, देख लेना गाइस, ये ये बात सच है। और अगर ऐसा भी लग रहा है कि चंद्र ग्रहण के बाद में मैरिज के प्रपोजल भी आएंगे आपके पास, या कोई इंसान हो सकता है चढ़ाकर सामने से आपकी तरफ आएगा, इस यहाँ पर इतना भी पता चल रहा है, है ना। मतलब सुधार बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे, अगर देखो आप सिंगल हो तो मैरिज के चांसेस भी लग रहे हैं, प्रपोजल आएंगे, ठीक है। और अगर मैरिज में कोई दिक्कत चल रही है तो उसके बारे में भी कुछ समाधान मिलते हुए नजर आ रही है, क्योंकि यहाँ एक चीज़ नज़र आ रही है गाइस कि अगर ये मैरिज का मैटर है ना, जहाँ पर थर्ड पार्टी सिचुएशन है या कोई बुरी परिस्थिति आपके रिलेशनशिप में बनी हुई है, तो सामने से वो इंसान आपकी लाइफ में आते हुए नजर आ रहे हैं। अब ये माफ़ी मांगने भी आ सकते हैं, है ना, अफसोस भी हो सकता है इनको इनके किए हुए व्यवहार पर, क्योंकि ये कार्ड जो है ना ये बताता है कि किसी के किसी इंसान के मन में कुछ बातों का कंटिन्यू में चलना, कंटिन्यू में चलना, नींद ना आना और दिन रात एक ही बात के बारे में सोचना, विचार जो है उनके दिमाग में यूनिवर्स की तरफ से डाले जाते हैं चीज़ों को समझने के लिए। तो मे भी हो सकता है कि इन दिनों में इनको कोई बात समझ में आए, सही गलत की पहचान हो, जैसा ये कार्ड कहता है, हम्म, और आकर आपसे माफ़ी मांगे, या वापस से चीज़ों को ठीक करने की कोशिश करे, एक्शन आपकी तरफ से आपकी तरफ लिया जाएगा, है ना। नाइन ऑफ वैंड्स और नाइन ऑफ कप्स, देखो जिस खुशी का वेट कर रहे हो ना, यहाँ पर देखो, यहाँ पर ग्रोथ भी दिख रही है, है ना। यहाँ पर ग्रीन ग्रीन पत्तियाँ जो है ना, ये ग्रोथ की बात करते हैं। और यहाँ पर नाइन ऑफ कप्स, ठीक है। और यहाँ पर अगर टेन ऑफ स्वॉर्ड्स, इसको भी मैं अगर पढ़ूँ तो ये यही कहते हैं कि कोई प्रॉब्लम आपकी लाइफ की ख़त्म होगी गाइस। अब उसमें गिव अप या भागने वाली बात ही नहीं है, जहाँ अभी आपको लगा ना कि आप थक गए, अब हमसे सहन ही नहीं होता, है ना, वहाँ पर देख लो आपकी लाइफ में क्या मिरेकल होता है। मैंने कहा ना कोई विश आपकी पूरी होगी, कोई अच्छे कर्मों का रिवॉर्ड आपको इस चंद्र ग्रहण के बाद देखने को मिलेगा। बहुत देखो मतलब बहुत ताक में हो आप, है ना, कि मिले आज मिले कल मिले आज मिले कल मिले, कोई खुशी का वेट कर रहे हो आप। और मुझे ऐसा लगता है गाइस कि कोई एक इच्छा पूरी नहीं होगी, ये भी सच है, ये भी सच है। या तो आपकी कोई विश पूरी हुई नहीं, वो अटकी हुई रही, और अब पूरी होगी तो एक के बाद एक देख लेना होगी। मतलब ये चंद्र ग्रहण के बाद में आपकी इच्छाओं की पूर्ति होना तय है, है ना। द सन, ओ एम जी, एक नई शुरुआत, बेफिक्र होने होकर जीना। हम्म, देखो आपका जुपिटर जो है ना, यहाँ पर येलो कलर की एनर्जी बहुत ज़्यादा है, देख लो, है ना। मतलब कहीं ना कहीं गाइस आप बुरे समय में भी अच्छे से चले ना, या फिर अपना मन को साफ रखा, या अच्छे काम करते रहे, लोगों का बुरा नहीं चाहा, या एक्चुअल में सच बताऊँ ना, डेस्टिनी आपको कुछ सबक देना चाहते थे, उन सबक को आप सीख नहीं रहे थे, है ना। तो इस बार की परिस्थितियाँ कुछ ऐसी बनी है कि आपने बहुत अच्छे से सबक को समझा है, है ना। एक जैसे कहता है ना कि स्टूडेंट जो है ना टॉप करके पार हुआ है, बिल्कुल वही चीज़ आपके साथ हुई गाइस। इस बार के सिचुएशन में मतलब डेस्टिनी जैसा बिहेवियर आपका करवाना चाहती थी, जैसा एटीट्यूड आपका बनवाना चाहती थी ना, वैसा आपका बन चुका है, वैसा आपका बन चुका है। हम्म, द सन का कार्ड आना, और यहाँ पर मैंने कहा ना येलो येलो के एनर्जी, जुपिटर आपका बहुत अच्छा हो रहा है गाइस। अगर आप अपनी मैरिज को लेकर चिंता में हो, अपने बच्चों की मैरिज को लेकर चिंता में हो ना, वो चिंता आपकी दूर हो जाएगी। क्योंकि मैंने कई बार कहा है कि जुपिटर का हमारी लाइफ में अच्छा होना बहुत ज़रूरी होता है। शुभ काम जो होते हैं ना, शुभ कार्य जो होते हैं, शादी को लेकर हो गया, हमें कोई मकान लेना होता है उसमें हो गया, हमारी जॉब को लेकर हो गया, या फिर आ, कोई बिजनेस करना होता है, है ना, तो उन सब मामलों में जुपिटर का सही होना, अच्छा होना, बैलेंस में होना बहुत ज़रूरी होता है। हम्म? अभी देखो, अभी ऐसे सिचुएशन अगर लगता है कि मैम ओवर थिंकिंग मन में बहुत ज़्यादा आती है, अब कितनी भी कोशिश करें उससे बाहर आने की, फिर भी चलती रहती चलती रहती, क्या करें। सबसे बेस्ट तरीका पहले भी बताया था, आज फिर से बता रही हूँ, क्योंकि नए सब्सक्राइबर भी आते हैं ना, तो मे बी हो सकता है उनको पता ना हो। चंदन जो होता है ना, उसका तिलक लगाकर माथे पर उसी अंगुली से नाभि में भी वो चंदन लगाना, ठीक है। इससे आपका जुपिटर बहुत अच्छा होता है और कुछ करने की आवश्यकता नहीं, ठीक है। ये ठीक करने की कोशिश करो। कहीं ना कहीं द सन जो है ना, ये कार्ड यही बताता है कि आपका सूर्य भी अच्छा हो रहा है। देखो समय अच्छा आता है ना तो कहते हैं ना प्लस में प्लस, प्लस में प्लस, सब चीज़ें प्लस प्लस में चलने लगती है, सब अच्छा होने लगता है गाइस। और जब बिगड़ती है ना तो सब एक एक करके बिगड़ना स्टार्ट हो जाती है। अब जैसे जैसे बिगड़ी है वैसे वैसे सुधार, ठीक है, आपको देखने को मिलेगा। क्रम में आपकी लाइफ चल रही है, रफ्तार में आपकी लाइफ चल रही है। आप कैसे देखो सब कुछ आपकी लाइफ में ठीक होता है, ये देखना।
क्योंकि कहा ना मैंने कि जब कोई इंसान सबक ले लेता ना तो चैप्टर का चेंज होना बनता है और यहाँ पर चैप्टर चेंज हो रहा आपका। देखा गाइस, सच कह रही हूँ कि बहुत बदल बदल जाएगी आपकी लाइफ, बहुत बदल जाएगी। फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स, स्वॉर्ड्स की एनर्जी भी कितनी आई है और फ्रेंड्स की एनर्जी भी कितनी आई है। साइन देखो ना तो सारे सारे आ गए। फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स क्या कहता है कि द सन का कार्ड आ जाना और ये फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स का कार्ड पास में आना, ये यही कहते हैं कि जो भी कंपटीशन करने वाले या होड़ मचाने वाले लोग थे ना, अब कहीं ना कहीं देखना वो आपको परेशान नहीं करेंगे गाइस। जैसा मैंने कहा ना कि चंद्रग्रहण का प्रभाव बहुत सी चीज़ों पर पड़ता है, न केवल आप पर और लोगों पर भी पड़ेगा, जिन्होंने जैसा कर्म किया है उनको वैसा कर्म भी मिलेगा। यहाँ पर अगर डेस्टिनी आपको कह रही है कि आपके अच्छे कर्म का रिवॉर्ड आपको मिलेगा, ठीक है, तो आप उस पर बिलीव रखना। ये लोग चाहे अगर मान लो कि कभी ऐसी परिस्थिति बन जाती है चंद्रग्रहण के आसपास कि कोई जानकर बहसबाजी करने की कोशिश करे या फिर कोई परिस्थिति का निर्माण करने की कोशिश करे जहाँ पर आपकी मानसिक शांति भंग हो, तो वहाँ थोड़ा ध्यान रखना, है ना। वहाँ पर आपकी इतनी खूबसूरत एनर्जी चल रही है, मैं सच कह रही हूँ गाइस कि डिवाइन आपके लिए कोई गिफ्ट लेकर बैठे हैं, आपकी कोई इच्छा की पूर्ति करने वाला, आपको सकारात्मक करने वाला, आपके वो लाइफ में आगे बढ़ाने वाला कोई एक्शन आप अपनी तरफ से भी लोगे गाइस, और वो बहुत बेस्ट, वो बहुत बेस्ट होगा। ये आपके आत्मविश्वास को बढ़ाएगा। हम्म? या ये भी हो सकता है कि आपका आत्मविश्वास इतना बढ़े, आपके एक्सपीरियंस आपने जो मिले हैं उनको काम में लेकर कोई एक्शन आप लोगे। वहाँ पर अगर ये लोग थोड़ा सा कहता ना कि एनर्जी को ख़राब करने की कोशिश करते हैं या फिर आ, एक परिस्थिति का निर्माण करने की कोशिश करना, थोड़ा सा डिस्टेंस में रहना, हमें कहता ना कि ऐसे लोगों को रिप्लाई करने की, रिएक्ट करने की कोई आवश्यकता नहीं होती जो हमारी एनर्जी डिज़र्व नहीं करते। मैं ये कहना चाहती हूँ, है ना। बस थोड़ी नेगेटिव एनर्जी जो होती है ना उनसे थोड़ा दूर रहना भी, क्योंकि वैसे भी जैसा मैंने कहा ना कि पास पास में ग्रहण का आना थोड़ी एनर्जी को वैसे भी नेगेटिव कर देता है। तो ऐसी सिचुएशन में क्या करना, जैसे हमें लगता है हमारे, चलो मान लो कई बार घर परिवार में भी ऐसे लोग होते हैं जो थोड़ा सा बोलने में तरीका उनका सही नहीं होता या उनकी एनर्जी का हमें पता होता है कि भाई थोड़ी नेगेटिव एनर्जी है, है ना। तो थोड़ा सा जितना काम उतनी बात, जितना काम उतनी बात, अभी मतलब दो चार दिन है ना, बाकी वातावरण सही हो जाएगा, ठीक है ना। बस और कोई चिंता वाली बात नहीं है ना गाइस। देखो ध्यान में रखना, ये सब फ्रेंड्स का कार्ड आया है, देखो डेस्टिनी भी पैशनेट है, मैंने कहा ना थ्री की एनर्जी आपको नजर आती है।
थ्री की एनर्जी नज़र आती है गाइस आपको। हम्म, आपकी लाइफ में एक नई शुरुआत हो रही है। डेस्टिनी भी पैशनेट है, डेस्टिनी भी आपको ये आशीर्वाद देना चाहते हैं कि आपकी लाइफ में एक नई शुरुआत हो जाए। अब बच्चे ने बहुत दुख झेल लिया, बहुत भुगतान कर लिया, बहुत और सबक ले लिया, अब काफ़ी है, इतने काफ़ी है। <laughs> ये इस लाइफ को जीने के लिए काफ़ी है, है ना जी। कोई नहीं गाइस, अब सबक नहीं मिलेंगे, है ना, अब लाइफ में खुशियाँ मिलेंगी। मैंने कहा ना कि अब मेरे शेर के पास एक ही ऑप्शन है, और वो क्या ऑप्शन है? सुख भोगने का। दुख तो है ही नहीं, वो तो ऑप्शन है ही नहीं, भूल जाओ उसको, है ना। आपकी लाइफ की डिक्शनरी से ये वर्ड जो है ना ये हटा ही दिया जाएगा, आपको कभी याद ही ना आए। मालिक इतना सुख दे आपको, इतनी खुशी दे कि चाहे आपकी लाइफ की कितनी भी एज क्यों ना निकली हो, वो सारा दुख जो है ना वो आपको भुला दिया जाए, खुशी इतनी मिल जाए, आपका स्वास्थ्य जो है ना ये एकदम ठीक हो जाएगा, ताकि आने वाली खुशी जो है ना ये आप एंजॉय कर पाओ, आप लाइफ को जी पाओ, है ना जी। तो बहुत ही अच्छी चीज़ होगी। और थ्री की एनर्जी फिर से कहूँ, अगर कोई काम कर रहे हो बन नहीं रहा है, वहाँ पर थ्री थ्री लिखो, अपनी बॉडी पर लिख लो। कहीं बाहर जा रहे हो, काम ज़रूरी है, है ना, या कोई एक्शन ले रहे हो तो क्या करो, बॉडी पर लिख दो, ऐसी जगह पर लिखो हाथ पर कि जहाँ पर किसी और को दिखे ना, ताकि थोड़ा अनकंफर्टेबल भी फील ना हो या कोई पूछे भी ना, है ना जी। तो ये चीज़। और जैसा मैंने बताया ना कि थ्री की एनर्जी जब भी दिखती है जब आप नेगेटिव होते हो, कोई नेगेटिव बात सोचते हो, तो डिवाइन यही कहते हैं कि मुझ पर, मेरी प्लानिंग पर ट्रस्ट करो ना। और जब कभी भी आपके दिमाग में कोई नेगेटिव थिंक आती है और कोई थ्री की एनर्जी में कोई पक्षी दिख जाता है, कोई बर्ड्स दिखते हैं, सॉरी कोई बर्ड्स दिखते हैं या कोई फ्लावर्स ऐसे कुछ नज़र आते हैं, तब उस टाइम यूनिवर्स आपको यही कहते हैं कि मेरी प्लानिंग पर ट्रस्ट करना और चिंता करना बंद कर देना, ठीक है। तो उस टाइम हमें यूनिवर्स को थैंक यू कहते हुए यही कहना है कि thank you so much universe, I love you so much, मुझे आपकी प्लानिंग पर ट्रस्ट है, ठीक है ना। फिर चिंता करना बंद कर देना, फिर हमें चिंता लेकर बैठने की कोई आवश्यकता नहीं, ठीक है ना जी। और देखिए कुछ कार्ड्स कि चंद्रग्रहण के बाद में या चंद्र ग्रहण का आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। अच्छी एनर्जी आएगा इस, थोड़ा सा ये ध्यान रखना, जैसा मैंने कहा ना मुरमुरे होते हैं वो बांटना, ठीक है, या कोई भी वाइट कलर की का मीठा खीर हो, है ना, मतलब मीठा वाइट वाइट स्वीट जो है ना ये आप बांटना, ठीक है, ये वीनस को भी आपके अच्छा करेगा, है ना जी। और मन की बेचैनी जो होती है ना, या अगर आप वाटर साइन हो ना तो बहुत मन की बेचैनी रहती है आपको, मन शांत नहीं रहता आपका, भागता है, एक जगह पर ठहरता नहीं है, जल्दबाजी बहुत रहती है, ये उन चीज़ों को थोड़ा ठीक करेगा, है ना जी। विक्टिम, फॉरगिवनेस, बीती हुई बातों को भूलना पड़ेगा, कुछ लोगों को भूलना पड़ेगा गाइस आपको, तभी आपका मन शांत होगा, है ना। आपको कहाँ जा रहा, आप कुछ लोगों को भूल नहीं पा रहे हैं, या हो सकता है कि आपने अपने बारे में कुछ ऐसी चीज़ें सुनी हैं बाहर से लोगों से जो कहीं ना कहीं आपका मन दुखाती है। क्या आपके हो सकता है अपनों ने कुछ ऐसा बोला है आपके बारे में बाहर, या कुछ और लोगों ने ऐसा बोला है आपके बाहर जहाँ पर मतलब आपको बुरा लग रहा है, है ना, जहाँ बुरा लगता है, मतलब इंसान है गाइस, कभी-कभी वर्ड्स जो होते हैं ना वो ठेस पहुँचा देते हैं, वो चुप चुभ जाती है दिल पर बात। मुझे ऐसा लगता है कि कोई बात आपके दिल पर चुभ गई है तो डेस्टिनी क्या कहती है, चुभ गई ना, अब उससे बाहर आओ, ठीक है ना, उसको लेकर नहीं बैठना है। यहाँ पर देखो बिल्कुल साथ में है कोई, मालिक की ब्लेसिंग है, साथ में है, विक्टिम मत समझो अपने आप को। देखो कैसी भी लाइफ की सिचुएशन हो, कैसा भी चक्रव्यूह सा बना हुआ हो ना, मालिक पर ट्रस्ट रखो, वो आपको हर सिचुएशन से बाहर निकालेंगे। यहाँ पर मैंने क्या कहा है कि चंद्र ग्रहण के बाद में आपको आपके अच्छे कर्म का रिवॉर्ड मिलेगा, आपकी कोई विश पूरी होगी, है ना। तो ये चीज़ों को फॉरगिव करो ताकि लाइफ में जो अच्छी चीज़ें आ रही हैं ना, आप उनको देख पाओ, या आपके मार्ग के, अ, जो काम बनने जा रहे हैं उसमें जो बाधाएं आ रही थी वो बाधाएं दूर होती हैं ना, वो आप देख पाओ, वो महसूस कर पाओ कि आपकी जर्नी जो है ना वो आसान होती हुई आपको नज़र आए, है ना जी। रिजेक्शन, सर्विस, हेल्थ का ख्याल रखना थोड़ा सा, क्योंकि चिंता बेवजह की होगी, है ना। या अपने परिवार में भी किसी कोई बीमार है तो थोड़ा ध्यान रखना, है ना जी। दिक्कत वाली कोई बात नहीं है, लेकिन फिर भी कहता है ना कि एक चिंता ज़्यादा अगर लेकर बैठते हैं तो जाहिर सी बात है, और कुछ मौसम भी अच्छा नहीं चल रहा, तो थोड़ा हेल्थ का केयर करना, पानी हो सके तो पीना। मुझे ऐसा लगता है पानी बहुत कम पीते हो, उसका ख्याल रखो गाइस, है ना, उसका ख्याल रखना। ग्रिफ, देखो यहाँ पर रिजेक्शन के नीचे कार्ड क्या आया था, सेवन ऑफ वैंड्स, जो कहता है कि एक्शन लेना या फिर किसी चीज़ से कहता है ना कि भागना, परिस्थिति से भागना, धैर्य नहीं होता मालिक, अब सहन ही नहीं होता, और उस परिस्थिति से अपने आप को अलग करने की, सेपरेट करने वाली बात आती है ना। यूनिवर्स क्या कहता है कि ये लास्ट एक्शन था और वहाँ पर ही आप इस तरीके के सोच रहे हो कैसे चलेगा। देखो यहाँ पर एक ही कदम बाकी है सीढ़ी को चढ़ने के लिए, ठीक है, मतलब आपको जो चाहिए वहाँ तक पहुँचने में ज़्यादा देरी नहीं है, और जो एक कदम की देरी है ना वो आपसे सहन नहीं हो रही, और कहीं ना कहीं आपका मन कह रहा है कि गिव अप कर दो, छोड़ दो, क्यों कहाँ ना कहीं ना कहीं हेल्थ का भी इशू है आपके, उसमें ठीक होगा, उसमें, अ, परिवर्तन होगा, ठीक है ना।
मालिक आपको ये कह रहे हैं कि थोड़ा सा देखो, धैर्य रखने की बात नहीं कही जा रही है, अपनी एनर्जी को बैलेंस में रखने की बात कही जा रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं आप मंजिल के बहुत करीब हो, मैं ये कहूँ, क्योंकि सन का कार्ड आ गया मीन्स क्या है कि बुरी परिस्थितियाँ आपकी लाइफ से निकल चुकी है। जैसे कि टेन ऑफ स्वॉर्ड्स, स्वॉर्ड्स का कार्ड क्या कहता है, एक एंडिंग, और द सन का क्या कार्ड क्या कहता है, एक नई शुरुआत, और यहाँ पर एस ऑफ बैंड्स भी आया है ना। तो धैर्य तो आपको रखना ही नहीं है, ठीक है, परेशान मत होना, हेल्थ भी ठीक हो जाएगी, लेकिन ओवर थिंकिंग मत करना, या थोड़ा मौसम ऐसा चल रहा है तो उसका ख्याल रखने की भी बहुत ज़रूरत है, ठीक है ना। थोड़ा रूटीन का भी ध्यान रखना, खाने पीने की चीज़ों का ध्यान रखना, उसमें लापरवाही नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना जी। देखो पास्ट की कुछ बातें ऐसी हैं जो मुझे ऐसा लगता है कि आपको हो सकता है कि अम, कोई आपके करीबी हो सकते हैं, या ऐसा जहाँ पर आपको किसी पर ट्रस्ट था, उन्होंने आपको चूज़ नहीं किया, किसी और को चूज़ किया, कहीं ना कहीं वो चीज़ें आपके मन को घाव दे रही है। यहाँ पर यूनिवर्स आपको यही कह रहे हैं कि अपनी वैल्यू को समझो और उस बात को दिमाग में ले लेकर परेशान मत हो, अपनी हेल्थ को ख़राब मत करो, अपनी वैल्यू को समझो। आप अपने आप में बहुत पावरफुल हो, बहुत पावरफुल हो। अगर ये चीज़ आपकी लाइफ में बनी है, देख लेना मालिक आपको कितना पावरफुल बनाते हैं, और जिन लोगों ने आपको रिजेक्ट किया है वो लोग कितने पछताते हैं। आपको सेल्फ वर्थ करने के, सेल्फ रेस्पेक्ट करने की क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि आप अपनी अहमियत को पहचानो गाइस। आप अपने आप को किसी और से कम मत समझो। कम आकलन करना खुद का बहुत बुरा होता है। कंपटीशन मत रखो किसी से, है ना, कि आप किसी से कम हो, नहीं हो, नहीं हो। देखो कई बार क्या परिस्थिति बनती है पता है, सच कह रही हूँ, और ये कई बार आपने एग्जाम्पल भी देखे होंगे कि कुछ लोगों को, कुछ लोग ये समझते हैं कि ये अपनी लाइफ में कुछ नहीं कर सकते, उनको रिजेक्ट करते हैं, अपनी लाइफ से निकालने की कोशिश करते हैं, और यही क्या करता है कि किक का काम करता है गाइस। आपके लिए यही चीज़ क्या होती है, किक का काम करती है, और यही चीज़ आपको द सन वाली एनर्जी में लेकर आती है। मैंने कहा ना आपका सन बड़ा प्रभावी हो रहा है, और आप देखो कितनी ऊंचाइयों पर पहुंचते हो या कुछ लाइफ में क्या सक्सेस पाते हो। आपको इन लोगों को फॉरगिव करना है गाइस। फॉरगिव किस लिए करना है अब समझ में आया, क्योंकि डेस्टिनी आपको कुछ ऐसी ब्लेसिंग देंगे, आपकी अहमियत को इतना बड़ा देंगे गाइस कि रिजेक्ट जिन्होंने आपको किया है ना वो पछताएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं उन लोगों को ये शर्मिंदगी रहेगी कि अब वो आकर आपसे माफ़ी कैसे मांगे। यही बोलबाला है गाइस कि इमोशंस की कदर उतनी नहीं होती है ना। आपने खुद की वैल्यू नहीं की तो लोगों ने आपकी वैल्यू नहीं की। अब डेस्टिनी कहते हैं खुद की वैल्यू करो, लोग भी आपकी वैल्यू करेंगे।
फॉरगिव करो, गिल्ट मत रखो किसी बात का, है ना, गिल्ट मत रखो। और एकांत प्रिय रहने की कोई ज़रूरत नहीं है, लोगों से मिलो, लोगों से मिलना पसंद नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, कोई बात नहीं। खुद को खुश रखने की कोशिश करो, गार्डन में घूमो, मंदिर जाकर आओ, मस्जिद जाकर आओ, जहाँ भी आपका दिल खुश होता है बस वही काम करना है। बाकी लोग क्या कहेंगे, लोग क्या सोचते हैं, हमें उससे कोई परवाह नहीं, है ना। जब ऐसी दुख वाली सिचुएशन आप पर आन पड़ी तब लोगों ने कुछ हेल्प नहीं की, लोगों ने कुछ नहीं कहा, सही गलत के बारे में लोगों ने कोई अपनी बात नहीं रखी, अपना पॉइंट ऑफ व्यू नहीं रखा, तो अब किसी के बारे में नहीं सोचना, है ना। खुद के बारे में सोचो, खुद की सेल्फ रिस्पेक्ट करो। देखो, जब कोई इंसान सही चलता है होता है और सही कदम आगे बढ़ता बढ़ाता है ना, तब भी लोग उनका पैर खींचने के लिए, उनको पीछे धकेलने के लिए आगे बढ़ते हैं। अगर आपको लगता है कि आप अपनी लाइफ में कोई अच्छा एक्शन ले रहे हो, अपने फ्यूचर को लेकर, अपने फैमिली के फ्यूचर को लेकर कोई सही कदम उठा रहे हो, डरना ही नहीं, है ना, डरना ही नहीं। आज ये लोग आपको गलत कहेंगे, कल को यही लोग आपको अप्रिशिएट करेंगे कि देखो कितनी सक्सेस पाई है, है ना जी। तो दिमाग में यही चीज़ रखना, ठीक। तो थोड़े बहुत उतार चढ़ाव आते हैं गाइस, इनसे परेशान नहीं होना, डेस्टिनी पर बिलीव रखना, सब कुछ अच्छा हो जाएगा। और जो एक्सपीरियंस आपने दिया ना वो अपने दिमाग में रखना गाइस, है ना। गिल्ट किसी तरीके का मत रखना, नेगेटिव एनर्जी से थोड़ा दूर रहना। बाकी आपकी लाइफ में जैसा मैंने कहा है, चंद्र ग्रहण के बाद में कोई विश हो सकती है पूरी हो जाए, ठीक है। तो बस ये आती हुई खुशियों को एक्सेप्ट करना और अपनी अपनी एनर्जी को उस ओर लगाने की कोशिश करना, ठीक है ना जी। तो गाइज़ ये थी आज की रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई है। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कमेंट लाइक शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।